हाल ही में आप लोगों ने एक रिपोर्ट के बारे में सुना होगा, वैश्विक प्रेषण पर रिपोर्ट। इसे कौन निकालता है? विश्व बैंक निकालता है। इस रिपोर्ट में सीधा सा कहने का मतलब ये है कि जैसे भारत को ले लीजिए, भारत से बाहर जितने भी लोग रह रहे हैं हमारे यहाँ के, वो जो धन भेजते हैं वो हमें कितना मिला, किस देश को कितना मिला, इस सब के आंकड़े बताती है ये रिपोर्ट। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आप भारत में, हमारा ये प्यारा भारत है एशिया में, और आप देखिए कि ये हमारा, हमारे पड़ोसियों को देख लीजिए, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। अब भारत के परिप्रेक्ष्य में इस रिपोर्ट को आप लोग देखिए, जैसे ये भारत में से आप समझते हैं कि कई लोग हमारे यहाँ के कई अन्य देशों में रहते हैं, और आप लोग तो यहाँ तक सुनते होंगे कि ऐसा कोई देश नहीं है जहाँ भारत के लोग ना दिखाई दें आप लोगों को। तो आप समझिए वहाँ रहकर वो लोग कुछ कमाते भी तो होंगे, तो वो अपने घर कुछ पैसा भी तो भेजते होंगे, तो उसी पैसे की बात की जा रही है। ठीक है, और इसके अगर मुख्यालय की बात करें हम लोग विश्व बैंक के, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। और याद रखिए इस तरह की रिपोर्टें आपकी जब भी निकलती हैं, जो भी निकलती हैं, जो संस्था निकालती है, इन सब के बारे में एक विस्तार जानकारी आप लोग अपने पास रखा करिएगा, क्योंकि पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए आप लोग, आप लोगों को कई क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे जो इन रिपोर्टों से आपके डायरेक्ट पूछ लेता है। विश्व बैंक से, से भी कई बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है। स्टेट PCS की बात कर लीजिए, फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, वनडे एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चंस आ चुका है। और ये रिपोर्ट ऐसी रहती है कि इनमें कई आंकड़े आप लोगों को लिखित परीक्षा में भी लिखने के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे कि हाल ही में विश्व बैंक के migration and development brief brief के ब्रीफ के नवीनतम संस्करण के अनुसार कोविड नाइन्टीन के प्रसार के बावजूद 2020 में प्रेषित धन का प्रवाह लचीला रहा है, जो पूर्व अनुमानित आंकड़ों में कमी को प्रदर्शित करता है। और आप सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी से जो भी देश में जो भी बाहर रह रहे थे लोग, वो सभी अपने देश लौट आए। अधिकतर लोग उनमें से हमारे भारत में आपने देखा है कि लौट आए थे। तो आप समझ सकते हैं कि अब वहाँ कमाने वाले लोग ही नहीं बचे, तो वो धन आएगा कहाँ से, तो ये भी देखा गया है। अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में हम लोग इस रिपोर्ट में देखें तो विश्व अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाली कोविड महामारी के बावजूद 2020 में भारत प्रेषित धन का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता रहा है, और जिसने धन के रूप में आप देखेंगे तिरसठ तिरसठ माफ करिए तिरासी बिलियन तिरासी बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक प्राप्त किया है, जो 2019 की तुलना में केवल 0.2% कम रहा है। यानी कि आप समझिए कि मामूली सी गिरावट हम लोगों ने देखी है। अगर ये महामारी ना आती तो और बहुत बढ़ोतरी देखी गई होती। ठीक है, 2020 में आप देखेंगे भारत को प्रेषित धन में केवल 0.2% की गिरावट आई है और जिसमें संयुक्त राज्य अमी-, अमीरात से प्रेषित धन में सत्रह दशमलव माफ करिए सत्रह प्रतिशत की कमी के कारण सर्वाधिक गिरावट हुई है। और जो संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य आयोजक देशों से लचीले प्रवाह को परिलक्षित करता है। 2019 में अगर हम लोग बात करें कि भारत को कितना धन प्राप्त हुआ था बाहर से, तो ये हुआ था तिरासी दशमलव तीन बिलियन अमेरिकर, अमेरिकी डॉलर। ठीक है, और अगर हम लोग विश्व के परिप्रेक्ष्य में इसकी इस रिपोर्ट को देखें तो आप देखेंगे 2020 में चीन का वैश्विक प्रेषित धन प्रवाह में दूसरा स्थान रहा है, पहला हमारा है। और 2020 में चीन को अगर बात करें हम लोग तो उनसठ दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर प्राप्त हुआ है और भारत को कितना हुआ है, तिरासी। और भारत और चीन के बाद आप देखेंगे फिर मैक्सिको का नंबर आता है, फिलीपींस हो गया, मिस्र हो गया, पाकिस्तान, फ्रांस, बांग्लादेश, इन सभी का नाम आता है। लेकिन भारत और चाइना के बारे में आप लोग याद रखिए, हो सकता है क्वेश्चंस इन्हीं से आपका पूछ ले। और प्रेषित धन का बहिर्वाह की अगर बात करें तो संयुक्त राज्य अमेरिका अड़सठ बिलियन अमेरिकी डॉलर से प्रेषित धन का बहिर्वाह सर्वाधिक था, यानी कि अमेरिका से बाहर सबसे ज़्यादा धन भेजा गया। इसके बाद आप देखेंगे यूएई का नंबर आता है, फिर सऊदी अरब हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, जर्मनी हो गया, फिर चीन का स्थान आता है। और धन के अगर स्थिर स्थिर प्रवाह के कारण की अगर हम बात करें तो इसमें आपके तीन कारण हैं। राजकोषीय प्रोत्साहन के फलस्वरूप आयोजक देशों की आर्थिक स्थिति अपेक्षाकृत अधिक बेहतर हुई है, या फिर आप देखेंगे नगद या कैश से डिजिटल की ओर तथा अनौपचारिक से औपचारिक चैनलों के प्रवाह में बदलाव करना, और तेल की कीमतों और मुद्रा विनिमय दरों में चक्रीय चक्रीय उतार चढ़ाव भी रहा है। और इसको पहले भी बता चुका हूं कि प्रेषित धन या फिर रेमी रेमिटेंस का मतलब सीधा सा इतना होता है कि एक देश से दूसरे देश कितना धन भेजा रहा है, वहां रहने वाले लोग, एक देश में रहने वाले लोग दूसरे देश के कितना अपने देश धन भेज रहे हैं, उसी की बात। प्रेषित धन वह धन होता है जो किसी अन्य पार्टी को भेजा जाता है। प्रेषक आमतौर पर एक अप्रवासी होता है, जैसे हम देखते हैं कि हमारे यहाँ के लोग बहुत सारे अमेरिका में भी रहते हैं।
और प्राप्तकर्ता एक समुदाय या परिवार से संबंधित होता है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो रेमिटेंस, रेमिटेंस से आशय प्रवासी कामगारों द्वारा धन अथवा वस्तु के रूप में अपने मूल समुदाय परिवार को भेजी जाने वाली आय से होती है। इसे सीधे से शब्दों में आप लोग इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जैसे आप लोग गांव में रह रहे हैं, आपके घर से कोई परिवार का मेंबर किसी दूसरे शहर कमाने के लिए जाता है, वहां से वो पैसा भेजता है, तो उसी की बात कर लीजिए आप लोग, ठीक है। रेमिटेंस कम आय वाले और विकासशील देशों में लोगों के लिए आय के सबसे बड़े स्रोतों में से एक का प्रतिनिधित्व भी करता है और यह आमतौर पर प्रत्यक्ष निवेश और आधिकारिक विकास सहायता की राशि से अधिक होता है। रेमिटेंस परिवारों को भोजन, स्वास्थ्य देखभाल, मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने में मदद भी करता है और विश्व में प्रेषित धन या रेमिटेंस का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता भारत है। और रेमिटेंस भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में भंडार में वृद्धि वृद्धि करता है और इसके चालू खाते के घाटे के लिए धन जुटाने में भी मदद करता है। अगर विश्व बैंक से भी आपके कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है तो इसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी याद रखिए। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक, जिसे आप लोग IBRD भी कह देते हैं, और दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF की स्थापना एक सात वर्ष 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के दौरान हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक को ही आप लोग सामान्यतः विश्व बैंक कहते हैं। और विश्व बैंक समूह गरीबी को कम करने और विकासशील देशों में साझा समृद्धि का निर्माण करने वाले स्थायी समाधानों के लिए कार्यान्वित पांच संस्थानों की एक अनूठी वैश्विक साझेदारी है। इसके सदस्यों की बात करें तो एक सौ नवासी देश इसमें देखने को मिलेंगे आपको, और भारत भी इसका सदस्य है, ये भी आप लोग याद रखिए। और उस संस्था को जरूर आप लोग याद रखा करिएगा जिसमें भारत भी सदस्य हुआ करे, ठीक है। अगर विश्व बैंक की हम लोग कुछ रिपोर्ट की बात करें तो इसमें आप देखेंगे इसकी विकसित आपकी संस्थाएं जैसे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक, यह लोन, ऋण और अनुदान प्रदान करता है। दूसरा इसकी इसी की संस्थाएं हैं, एक तरह से भाग हैं। अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, जिसे आप लोग आईडीए कहते हैं, यह निम्न आय वाले देशों को कम या फिर बिना ब्याज वाले ऋण प्रदान करता है। एक है आपका अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, यह कंपनियों और सरकारों को निवेश सलाह तथा परिसंपत्तियों के प्रबंधन संबंधी सहायता भी प्रदान करता है। और एक है आपकी बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी, यह ऋणदाताओं और निवेशकों को युद्ध जैसे राजनीतिक जोखिम के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। और इसी में आप एक देख सकते हैं कि निवेश विवादों के निपटारे के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र, यह निवेशकों और देशों के मध्य उत्पन्न निवेश विवादों की सुलह और मध्यस्थता के लिए सुविधाएं प्रदान करता है। और विश्व बैंक की migration and development brief report की बात करें तो इसे विश्व बैंक की प्रमुख अनुसंधान और डेटा शाखा डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की माइग्रेशन एंड रेमिटेंस यूनिट द्वारा तैयार किया जाता है इस रिपोर्ट को, ठीक है।
और इसका प्रमुख उद्देश्य यही होता है कि छः महीनों में माइग्रेशन और रिमिटेंट रिमिटेंस के प्रवाह अथवा संबंधित नीतियों के क्षेत्र में प्रमुख विकास का एक अद्यतन प्रदान करना। यह विकासशील देशों को रिमिटेंस प्रेषण प्रवाह के लिए मध्यम अवधि का अनुमान भी प्रदान करता है। यह डेटा वर्ष में दो बार तैयार किया जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस रिपोर्ट को ये डेटा कब, मतलब साल में कितने बार निकलता है, तो दो बार निकलता है, छः छः महीने को। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। इसकी प्रमुख रिपोर्टों के बारे में भी बता देता हूँ। World Bank यानी कि विश्व बैंक कौन कौन सी रिपोर्ट निकालता है, क्योंकि कई बार आपके चार कथन दे देता है और पूछ लेता है आपसे कि इनमें से कौन सी रिपोर्ट विश्व बैंक नहीं निकालता है, या फिर पूछ लेगा कि इनमें से कौन सी रिपोर्ट विश्व बैंक निकालता है। तो आपको जब ये सभी रिपोर्टें याद होंगी तो आसानी से आप इस, आप लोग इस तरह के भी सवाल आराम से सॉल्व कर लेंगे। इसमें एक आपकी रिपोर्ट है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट, इसे भी विश्व बैंक ही निकालता है। एक आपकी डूइंग बिजनेस रिपोर्ट, इसे भी आपका विश्व बैंक ही निकालता है। ठीक है, और एक है आपकी ease of ease of living report, एक है आपकी ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट, एक आपकी वर्ल्ड लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स। इन सभी रिपोर्टों को भी आपका World Bank निकालता है। तो मैंने देखा है कई बार, आप लोग भी देख लिया करिएगा, कम से कम पाँच से छः साल के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, उसमें देखा करिएगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस रिपीट किए जाते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपके। ठीक है, तो ये आप लोगों को ज़रूर देखने को मिल जाएंगे इनसे क्वेश्चंस। चलिए इसके बारे में यही सामान्य जानकारी एक याद रखिए आप लोग।